बीजेपी घोषणा पत्र पर कांग्रेस अध्यक्ष अजय राय का बयान। बीजेपी के घोषणा पत्र में ना बेरोजगारी की बात, ना महँगाई की बात। पेपर लीक गुजरात अहमदाबाद से होता है, वहाँ बीजेपी की सरकार नीरव मोदी को लेकर अब आएँगे। ये पूरी तरह से झूठ का पुलिंदा है। दस साल में पेपर लीक बंद नहीं करा पाए। लोगों के लुभाने का घोषणा पत्र है। बीजेपी सांसद व प्रत्याशी लल्लू सिंह के बयान पर अजय राय ने दी प्रतिक्रिया। संविधान ये लोग बदलने की तैयारी कर रहे। इससे पहले भी साउथ के और कर्नाटक के सांसद ने ये बयान दिया। लल्लू सिंह का बयान आ गया है, दो सौ बहत्तर दो संविधान बदल देंगे। ये अंबेडकर का अपमान है। अंबेडकर जयंती के दिन उनका अपमान, उनके बनाई हुई चीजों को ध्वस्त किया जा रहा है।
आईडी थोड़ा नीचे रखना तो लोगों का कट भी जाएगा। ए हाथ कर।
नीचे है भैया।
हाँ रोल।
अध्यक्ष जी आज घोषणा पत्र जारी हुई है बीजेपी की। आपने भी देखा होगा कई लोग लुभावने वादे किए गए हैं। खास करके रोजगार के बारे में कहा जा रहा है और पेपर लीक कर, को लेकर कहा जाए कि 2024 का ऐसा घोषणा पत्र है कि पेपर लीक को रोक दिया जाएगा।
पेपर लीक करो, सरकार किसकी थी? तो इसका मतलब क्या आप जानबूझ के लीक करा रहे थे क्या? अगर अभी आप शामिल कर रहे हैं घोषणा पत्र में, इसका मतलब क्या जानबूझ के लीक करा रहे थे? तो का सरकार आपकी है प्रदेश में, देश में, गुजरात में, तो उसको रोकने का भी काम आपका था। इसका ये, इससे तो ये साबित हो रहा है कि इसका मतलब आपने जानबूझ के ये लीक कराया है पेपर। अब ये कानून आप फिर लाएँगे इसको लीक बंद करने का, अभी तक क्यों नहीं लाए? रुके थे क्या दस साल तक? दस साल हो गए। और मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि ये घोषणा पत्र, भाजपा घोषणा पत्र तो मैं देखता नहीं, इनका कुछ भी नहीं देखता हूँ। सुना किसी के माध्यम से कि न उसमें बेरोजगारी की बात है, न महँगाई की बात है कि आज जो पूरा देश सबसे ज़्यादा देश वही दंश से झेल रहा है कि महँगाई सबसे ज़्यादा है देश में, आप सब लोग, हम सब लोग झेल रहे हैं। बेरोजगारी सबसे ज़्यादा है, बयालीस परसेंट ग्रेजुएट नौजवान सड़कों पर घूम रहा है। पच-, पचास हज़ार की नियुक्ति, साठ हज़ार की नियुक्ति निकलती है सिपाही में, पचास लाख उसके लिए आवेदन करता है नौजवान हमारा, पचास लाख लोग, और वो भी पर्चे लीक करा दिए जाते हैं। और लीक कहाँ से होता है? तो गुजरात अहमदाबाद की गोदाम से लीक होता है, वहाँ भी सरकार आपकी है। और उसमें आप बड़े-बड़े अभी घटनाएँ देख गढ़ रहे हो, फलाना मास्टर माइंड है, मास्टर माइंड। अरे गुजरात वाला मास्टर माइंड कब पकड़ाएगा? पकड़, उसको पकड़े, उसको तो बचा रहे हैं। और ये कब घोषणा पत्र में डालेंगे? नीरव मोदी को कब लेकर आएँगे? ये मेहुल चौकसी को लेकर कब आएँगे? जो हर बार आता है कि नहीं अब चल दिया, चल दिया, जहाज से बैठने वाला है, उसको लेकर कब आएँगे? जो मोदी जी के साथ जहाज में बैठकर यहाँ से दावोस गया था और वहीं रह गया स्विट्जरलैंड के दावोस में, आया नहीं, उसको कब लाएँगे मोदी जी? ये भी घोषणा पत्र में डालें।
ओवरऑल इस घोषणा पत्र को किस रूप में आप देख रहे हैं?
ये पूरी तरीके से झूठ का पुलिंदा है, झूठ है।
और ये इसलिए कि जो चीज़ें आप कह रहे हैं, आप आपने साबित कर दिया कि हम लीक बंद करेंगे, तो दस साल क्या कर रहे थे आप? दस साल में आपकी सरकार केंद्र में है, सात आठ साल प्रदेश में हो गए, क्या कर रहे थे? क्यों नहीं बंद किया आपने? इसका मतलब आप जानबूझकर करा रहे थे। इसका मतलब ये पूरी तरीके से ये झूठ का पुलिंदा है और पूरी तरीके से ये केवल लोगों को लुभाने का और लोगों को भरमाने का बजट है।
इस, लेकिन इसके अलावा और भी कई बातें हैं, जैसे one nation one election, C A, N R C, इस तरह के तमाम मुद्दे। उसके अलावा कई विरासतों को और समृद्ध करने की बात की गई है काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की तर्ज पर। इशारा कहीं ना कहीं समझा जा रहा है ज्ञानवापी है, मथुरा है, इस तरह की तमाम चीज़ें हैं। इसको किस रूप में लें?
देखिए, ऐसा है, आज जो सबसे बड़ी समस्या है वो बेरोजगारी की है, उस पर तो आपने बात की नहीं। आज जो सबसे बड़ी समस्या महँगाई की है, जिससे हिंदुस्तान के मोदी जी जो बोलते हैं कि एक सौ चालीस बयालीस करोड़ लोग पर हमारा परिवार है, उस परिवार की महँगाई से जो परेशानी है, जो आए दिन सुसाइड हो रहे हैं, जो आए दिन लोग अपने बच्चों को स्कूल से नाम कटवा रहे हैं, मेरे पास आते हैं कि भैया बड़ा महँगा स्कूल है, कोई सस्ते स्कूल में मेरे बच्चे का एडमिशन करा दीजिए, मैं फ़ीस नहीं दे पा रहा हूँ, मेरा मेरा फ़ीस का डिस्काउंट कर, मेरे पास मोबाइल में मैसेजेज पड़े हैं ऐसे ऐसे अच्छे अच्छे परिवार के जो कहते हैं मेरे बच्चों का एडमिशन हम करा लिया पर फीस नहीं दे पा रहे हैं, पचास परसेंट डिस्काउंट करा दीजिए, उसके बारे में नहीं सोच रहे हैं। स्कूल कॉलेज कब खोलेंगे आप? बनारस में यूनिवर्सिटी कब खुलेगी? कैसे बनारस का बी एच यू समृद्ध होगा? कैसे यहाँ का लड़का बच्चा पढ़ेगा? बच्चों के लिए कोई स्कूल खुला? मोदी जी दस साल हो गए, एक भी सेंट्रल स्कूल बनारस में खुला? बताए कोई? एक भी सेंट्रल स्कूल नहीं खुला है जहाँ बच्चे कम पे, कम सस्ते फीस में अपने बच्चों को पढ़ा सकें। और केवल और केवल धर्म पे और केवल बांटने की राजनीति पे आप जो काम कर रहे हो, घोषणा पत्र, वो जनता समझ चुकी है। इसका जवाब 2024 में कायदे से मोदी जी को तबीयत से बनारस में मिलने वाला है।
महँगाई और बेरोजगारी की आप बात कर रहे हैं, लेकिन वहीं उनके घोषणा पत्र में 2036 में ओलंपिक कराने की बात कही जा रही है, सैंतालीस तक कहा जा रहा है कि दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना लेंगे, तो वो कहीं ना कहीं उसी से जुड़ा हुआ है।
अरे भाई, मैं, मैं झूठी बात कर रहे हैं, झूठी चीज़ें हैं। लोग आप देख लो उठा के, आज खेल का स्तर गिरता जा रहा है, आप उठाकर देख लीजिए। कहीं पर भी बनारस में एक स्टेडियम था, उसको भी तोड़कर गुजरातियों को दे दिया, वो भी गुजराती काम कर रहे हैं। स्टेडियम, सिगरा स्टेडियम आप देख लो, सब ध्वस्त कर दिया गया। ये केवल और केवल झूठी बातें हैं। हिंदुस्तान का स्तर कहाँ रह गया? भूख, भूख के स्तर में कहाँ है? हंगर हंगर इंडेक्स कहाँ इंडिया का है? नेपाल, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से ही पीछे है हिंदुस्तान। आबादी के हिसाब से बढ़ती जा रही है आबादी, और आप झूठी बात जनता को झूठ बोल रहे हैं। मोदी जी का एक ही काम है, झूठ बोलो, दबा के बोलो और बार बार बोलो।
दो सवाल आपके संसदीय क्षेत्र से प्रत्याशी भी है। पहला सवाल की जो सहयोगी दल है आपकी समाजवादी पार्टी, किस तरह से सामंजस्य?